Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं सपना सिंह और हाँ फ्रेंड्स, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को, ताकि मेरी हर और नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, आज मैं अपने मम्मी के आई हूँ और यहाँ का आप लोगों के साथ टूर शेयर करूँगी। बट ये एक रैंडम टूर है, रैंडम मीन्स मैं कर रही हूँ। तो मैं पूरे घर को डेकोरेट नहीं किया, जैसा घर है वैसा ही मैं आपको दिखाऊंगी। तो अगर कोई चीज़ आपको नहीं पसंद आए तो प्लीज़ उसको इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि जब भी रूम टूर वगैरह होती है तो पूरा प्लानिंग करके होती है। बट मैं यहाँ पे आई थी और थोड़ा मेरा लेट लेट आना होता है, तो मुझे लगा कि चलो मैं एक टूर दे ही देती हूँ आपको। और फिर जब डेकोरेट वगैरह दीपावली वगैरह में या जब देखूँगी, जब होगा तो फिर एक अच्छे से आप लोगों को ज़रूर टूर दूंगी। तो अभी मैं आप लोगों को एक रैंडम टूर दे रही हूँ, तो कुछ चीज़ों को आप अवॉइड कीजिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़रूर शेयर कीजिएगा। और एक वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, काफ़ी एनर्जी लगती है, और तो प्लीज़ आप थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए मुझे और मेरे चैनल को देखिए एक बार ज़रूर। अगर आपके पास आता है ये चैनल तो उसको ज़रूर विजिट कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये मेरा गेट है और यहाँ से हमारी एंट्री होगी घर के अंदर। तो ये रेड कलर का है। तो चलिए हम एंटर करते हैं घर में। तो ये सामने में आपको क्रेटा कार लगी हुई दिखेगी, ये पापा ने ली हुई है जो कि यहाँ पे लगाई हुई है। और ये सामने से मैं आपको एक घर का लुक दिखा देती हूँ कि मेरे घर का लुक कैसा दिखता है। और उस साड़ी को प्लीज़ आप थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा क्योंकि वो सूखने के लिए पड़ी हुई है। और इधर आपको एक रूम मिलेगा जिसमें ढेर सारे स्टोरेज वगैरह रखे हुए रहते हैं, स्टोर में जो सामान रहते हैं वो रखे हुए हैं। और उधर कुछ बाइक के लिए एक छावनी टाइप की बनाई गई है। और इधर एक चापाकल आपको बहुत कम देखने को मिलेगा शहरों में, पर हमारे घर में है। तो चलिए, आपको एक आपने मेरे घर का एक लुक देख ही लिया जो कि वाइट कलर का और पर्पल कलर इसमें मीन्स किया गया है। और आप मेरे घर में जो भी कलर देखेंगे वो सब मेरे पापा की चॉइस है। तो चलिए, और यहाँ पे दो टंकी लगी हुई है जिसमें सप्लाई पानी आता है और एक पाइप की हेल्प से ऊपर मीन्स ऊपर वाली टंकी में जाता है। तो यहाँ पे एक कोलैप्सिबल गेट लगी हुई है और यहाँ से हम एंट्री करते हैं। और यहाँ पे एक मोटर लगी हुई है, इसी से पानी ऊपर जाता है, सप्लाई वाली पानी। और उधर आपको एक सूर्य एक मिलेगा और इधर दो चेयर पड़ी हुई हैं। और ये मेरी मम्मी का जो हेल्पर है, हाउस हेल्पर, वो यहाँ पे लेटा हुआ है, तो थोड़ा इसको इग्नोर कीजिए। और इधर दो रूम का ये एक फ्लैट है जो कि रेंट पे लगा हुआ है। और फिर यहाँ से हम जैसे ही एंटर करेंगे तो यहाँ से फिर आपको एक कोलैप्सिबल गेट मिलेगा। और इधर भी आपको एक फ्लैट मिलेगा जिसमें रेंट लगा हुआ है और ये भी दो रूम का फ्लैट है और इस साइड में भी दो रूम का फ्लैट है, जो कि पहले तो रेंट पे था बट अभी मम्मी ने नहीं लगाया है, उसको अपने लिए रख लिया है क्योंकि बहुत सारे गेस्ट आते हैं तो उनके लिए रखा हुआ है। और दोनों भाइयों की शादी मेरी हो चुकी है, भले वो यहाँ रहते नहीं हैं बट कभी कभी आते हैं तो इसलिए उसको रेंट पे नहीं लगाया गया है कि जब सारे लोग इकट्ठे हों तो वो काम आता है। और सीढ़ी के नीचे एक बाथरूम बनी हुई थी और आपको इधर नल दिख ही रहा होगा। तो चलिए अब हम चलते हैं फर्स्ट फ्लोर पे। तो इधर सामने में आपको एक पॉन्ड मिलेगा और ये जो ऊपर जाते हैं जो सीढ़ी वाली विंडो होती है वो है और इधर एक मिरर लगा हुआ है और सामने से मैं आपको दिखाती हूँ। ये पॉन्ड देखिए, इसमें हर साल तो पानी नहीं भरता था बट इस बार बहुत ज़्यादा बारिश हुई है तो पानी भर गया और काफ़ी ग्रीनरी भी आपको दिख रही होगी। और सीधे फिर हम जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे आपको एक, इसको आप पैसेज एरिया कह लीजिए या फिर ये जो स्पेस है ये पूरे घर को एक दूसरे से जोड़ती है, पूरे घर को अच्छी तरह से। और यहाँ हमारा लिविंग रूम है तो मैं आपको बाहर से दिखा देती हूँ। और इधर एक विंड चाइम लगा हुआ है, नीचे स्टिकर लगा हुआ है जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। और घर के सारा कलर आप देखिए सब मेरे पापा की चॉइस है। और इधर आपको एक टीवी यूनिट मिलेगा देखने के लिए, इसके ऊपर 50 इंच की टीवी लगी हुई है। और यहाँ पे पूरा नेट का जो कनेक्शन होता है वो सारा यहाँ पे मीन्स यहीं पे रहता है, यहीं पे किया हुआ है। और इधर एक सैनिटाइज़र है जो कि घर में काफ़ी काफ़ी ज़रूरत हो जाती है बिना सैनिटाइज़र के तो अभी लाइफ इजी है ही नहीं। और इधर एक रखा हुआ है पॉट जिसमें ढेर सारे आप फ्लावर देख रहे हैं। ये पॉट मेरे पापा बनारस से लेकर आए थे। और इधर रखा हुआ है फाइव सीटर सोफ़ा, तो इस पे रेड कलर है, इसमें रेड कलर का कवर था पर पापा ने इसको वाइट कलर इस पे डलवा दिया है अभी, क्योंकि वाइट कलर बहुत ही अच्छा लगता है, प्यारा लगता है। और इधर एक बेड लगा हुआ है, इधर आपको सामने खिड़की मिलेगी और खिड़की के ऊपर एसी लगी हुई है। और इधर भी आपको एक खिड़की मिलेगी जो कि बहुत सारी ग्रीनरी को दिखाती है, जिससे कि ये लिविंग रूम बहुत ही प्यारा लगता है। और इस बेड पे पापा जब आते हैं तो लेटते हैं ऑफिस से। और यहाँ पे पापा की फाइलें पड़ी हुई हैं इस सेंटर टेबल पे। तो आप इसको थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा क्योंकि जस्ट अभी मेरे पापा की ट्रांसफ़र हुई है तो इसलिए फाइलें वगैरह वहाँ पे रखी हुई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक शोकेस है और वो जो आपको फ्लावर उसमें कांच में दिख रहा है ना, वो मैंने खुद बनाया था जब मैंने टेंथ किया था। और ढेर सारी इसमें आपको जो भी दिख रही है कुछ रैंडम सी चीज़ें वो मेरी मम्मी ने सहेज के रखा है। और ये जो दो सोफ़ा पे है ना, इस पे अभी जस्ट इस पे भी वाइट कलर का कवर लगा हुआ था। बेडशीट मीन्स मम्मी बिछा के रखती हैं। मेरा बेटा आया और जस्ट वो दोनों बेडशीट को हटा दिया और उस पर कूदा फांदी उसकी चल रही है और पूरे इसमें हाथ डाल डाल के वो होल कर देता है। और फिर इधर मेरा सामने में जो है ना ये डाइनिंग रूम है तो उसको भी मैं दिखाती हूँ, बट जस्ट उसके बगल में चलते हैं पूजा रूम से। मैंने सोचा था पूजा रूम से ही स्टार्ट करूँगी, बट जो एंटर और लिविंग रूम से होता है तो मैंने वहीं से स्टार्ट कर लिया। तो ये देखिए, ये है मेरा पूजा रूम और इसका मैंने एक टूर दिया है, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी तो आप ज़रूर इसको देखना। मैंने पूरी अच्छी तरह से उसमें डिटेल्स में बताया है कि कैसा ये पूजा रूम है। इसको मेरी मम्मी ने बहुत प्यार से सजाया है और तो आप देख सकते हो और ढेर सारे आपको सामान मिलेंगे क्योंकि हम लोग जो हैं काफ़ी बाबा नगरी से हैं तो यहाँ पे काफ़ी पूजा पाठ होता है और मेरे मम्मी पापा बहुत पूजा करते हैं, बहुत ज़्यादा पूजा करते हैं। तो चलिए आपको मैंने ये अपना दिखा दिया पूजा रूम, तो इसका आप ज़रूर चेक करना एक बार डिस्क्रिप्शन में आपको मैं लिंक दे दूँगी। तो मेरा पूजा रूम कैसा लगा आप लोगों को प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और फिर यहाँ से हम निकलते हैं और निकलने के बाद हम आते हैं अपनी बालकनी में। आ, अभी तो ये एक रूम बन गया है बट ये बालकनी हुआ करता था। और यहाँ पे एक कबर्ड मिलेगा देखने के लिए और कबर्ड के ऊपर मेरे बाबा दादी और यहाँ पे कुछ बुक्स हैं जो कि मेरी मासी का बेटा का है, वो हमारे साथ ही रहता है। तो अभी वो इसी रूम में रहता है और एक भगवान जी रखे हुए हैं और यहाँ बेड लगा हुआ है। और वो जो दो पिल्लो देख रहे हैं ना, वो मेरी मम्मी के बनाए हुए हैं, काफ़ी सॉफ्ट हैं। तो मेरी मम्मी वो लेती है। और अभी शाम के पाँच बज रहे हैं और इधर दो कर्टेंस लगे हुए हैं और ये एक अनप्लान्ड वीडियो है। तो जो जहाँ पे जैसा था मैंने वैसे ही आ, इस वीडियो को बनाया है। कुछ भी मैंने चीज़ें व्यवस्थित नहीं की है, जो जहाँ था वैसे ही बनाया। और इधर एक अलमारी रखी हुई है जो कि काफ़ी पुरानी है और इधर फिर से एक शोकेस। तो पहले ये बालकनी था बट इसे हमें चारों तरफ से ब्लॉक कराना पड़ा सेफ्टी के कारण, आ, क्योंकि आ, खुला हम नहीं रख सकते थे। और ऐसे भी आपने मेरा पूरा नीचे से ऊपर घर देखा होगा कि कितना सेफ़ है। और सामने में फिर से एक रूम है, यहाँ पे मेरी मम्मी दिन में लेटा करती हैं। और इधर एक आलना है जिसमें कपड़े रखे जाते हैं। तो शाम का टाइम है तो सारे कपड़े रखे हुए हैं, सब अभी फोल्ड होंगे तो लाला के हेल्पर ने यहाँ वहाँ रख दिया है और मम्मी सारे कपड़े को आ, फोल्ड करेंगे। और सामने में आपको एक शोकेस मिलेगा, इन्वर्टर भी यहीं रखा हुआ है और एक सेंट्रल टेबल। और यहाँ पे दो अलमारियाँ रखी हुई हैं जो कि मम्मी और पापा की हैं। और ये <laughs> मेरी शैडो आ रही है। और ये आप एक ट्रॉली जो देख रहे हैं ना, ये ट्वेंटी फाइव ईयर्स पुराना है या शायद उससे भी ज़्यादा। और फिर से इधर एक रूम है, पहले ये रूम मेरा हुआ करता था, अब भाभी इस रूम में रहती है, मेरी छोटी भाभी, वो अभी यहाँ पे नहीं है, वो बाहर रहती हैं, जॉब है उनका, मीन्स मेरे भाई का, मेरे से छोटा है। तो यहाँ पे एक ऐसे फोल्डेबल अलमीरा जो होती है वो है। और इधर मिरर रखी हुई है और इधर मैं हूँ, आपको हेलो कर रही हूँ, पर कभी-कभी मेरा फेस नहीं दिख रहा है, बट मैं दिखाती हूँ आपको अपना फेस। तो Hello guys, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और इस रूम से हम निकलते हैं और जो कपड़े थे उसको इग्नोर करना क्योंकि वो अभी फोल्ड होंगे, शाम के टाइम में सारे लाए हैं और मैं शाम में ही वीडियो बना रही हूँ। और फिर से मैं उसी एरिया में आ गई जो कि पूरे घर को ऐड करता है, मीन्स जॉइंट करता है। और इधर मेरी किचन है और इधर दो फ्रिज आप देख रहे हैं और पानी का वो तो आता ही आता है। और उधर भी एक रूम है, बेडरूम है और इधर आपको वॉश बेसिन मिल रही है, उधर वॉशरूम और इधर वॉशिंग मशीन और आपको इधर अलमीरा मिल रही है। एक्चुअली में इस रूम का मेकओवर हो रहा है, डाइनिंग चेयर वगैरह आ गए हैं, टेबल वगैरह आएंगे, यहाँ पे लगेंगे। इस रूम का थोड़ा मेकओवर होगा इसलिए ऐसे ही है, बट मैंने रूम टूर दे दिया तो दे दिया। तो चलिए उसके बाद हम इसमें एंट्री करते हैं। ये मेरे बड़े भाई का रूम है, अभी वो लोग आए हुए हैं यहाँ पे, तो ये उन्हीं का रूम है। तो चलिए सामने में आपको टीवी यूनिट मिल जाएगी देखने के लिए, बगल में आपको ड्रेसिंग टेबल मिल जाएगा, उधर अलमीरा रखी हुई है उसकी। और आप देखिए फ्रेंड, ये मीन्स कैमरा पता नहीं इस कलर को जज कर रहा है कि नहीं कर रहा है, बहुत, बहुत ही प्यारा ये कलर लग रहा है। और ये मेरे पापा और मम्मी दोनों की चॉइसेस हैं और काफ़ी ढेर सारे आपको स्टिकर्स मिल दिख रहे होंगे। और उधर फिर से एक विंडो है जो कि ग्रीनरी आपको दिख रही है कि कितनी प्यारी लग रही है। और इधर एक क्वीन साइज़ का बेड लगा हुआ है और आप इधर देख ही सकते हो हार्ट वगैरह लगा हुआ है। और उधर डाइनिंग रूम दिखता है वहाँ से। और इधर नीचे रग है, फाइव सीटर सोफ़ा लगा हुआ है यहाँ पर और एक टेबल का कॉफ़ी चाय वगैरह कुछ भी पीने के लिए। तो मैं आपको इस रूम का एक थ्री सिक्सटी डिग्री ओवरव्यू दे देती हूँ। तो फ्रेंड्स उस रूम से हमने डाइनिंग रूम में एंट्री की, उसके बाद किचन में। तो ये एक हमारा किचन है, तो किचन आप देख लीजिए, नॉन मॉडुलर किचन है, कुछ आपको डब्बे वगैरह मिल जाएंगे। और इसकी रेड कलर की इसमें टाइल्स लगी हुई है, उधर मिक्सर लगी हुई है और ब्लैक कलर की ग्रेनाइट है। और आपको मैं नीचे भी दिखा देती हूँ। और फिर हम किचन से सीधा डाइनिंग रूम में एंटर किए और फिर वहाँ से उसी एरिया में जो कि पूरे घर को अटैच करती है। और फिर वहाँ से हम स्टेप ले लेते हैं और सीधे हम ऊपर चलते हैं सेकेंड फ्लोर पे, जो कि अभी खाली पड़ा हुआ, वहाँ पे कुछ भी नहीं बना हुआ। और यहाँ पे पानी की एक टंकी रखी हुई है छोटी वाली, और इधर एक मिरर रखा हुआ और फिर वहाँ पे वही विंडो। और चलिए हम अब सीधा, और यहाँ पे एक अचार की डब्बी रखी हुई है जो कि धूप में पड़ती है और फिर वो शाम में अंदर आ जाती है। तो ये आप देख लीजिए, मेरा पूरा छत दिखा देती हूँ। और ये 1700 स्क्वायर फीट में ये घर बना हुआ है। और इधर पानी की तीन टंकियाँ रखी हुई हैं, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा पानी का प्रॉब्लम है तो इसलिए हमें टंकियाँ ज़्यादा रखनी पड़ती हैं। और आप चारों तरफ घर देख सकते हो, कितने प्यारे प्यारे सबने अपनी मेहनत से घर बनाए हुए हैं। और ये जो घर आपको मैंने दिखाया, ये मेरे मम्मी और पापा की मेहनत का फल है ये घर। उन्होंने काफ़ी मेहनत से ये घर बनाई है, काफ़ी सपने हैं इस घर के। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you.